गौतम बुध्ध ने कहा था कि एक क्रूर जंगली जानवर की तुलना में एक धोखे बाज और दुष्ट मित्र से अधिक डरना चाहिए क्योंकि जानवर केवल आपके शरीर को नुकसान पहुँचाता है लेकिन एक कप्टी और धोखे बाज मित्र आपकी बुध्ध को नुकसान पहुँचाता है केवल एक बुरा मित्र ही आपको ऐसी स्थिती में पहुँचा सकता है जहां आप महसूस करें कि यह दुनिया बहुत बुरी है अब यहां रहने से क्या फायदा? और ऐसा ही होता है जब आपको धोखा दिया जाता है और केवल वही व्यक्ति धोखा खाता है जो दूसरे पर आँख मून कर भरोसा करता है हम तुरंत किसी पर भरोसा नहीं करते हैं भरोसा धीरे धीरे बढ़ता है लेकिन एक समय के बाद ये भरोसा इतना मजबूत हो जाता है कि हम उस व्यक्ति के प्रती अपनी आँखें, कान और दिमाग बंद कर लेते हैं और तब ऐसी स्थिति होती है कि हमारा सबसे भरोसे मन व्यक्ति ही हमें सबसे बड़ा धोखा दे देता है कि हमारा संसार से विश्वास उठ जाता है और हम हर किसी को संदेह की दृष्टी से देखने लगते हैं वास्तव में यह संसार धोखे पर चल रहा है हम किसी न किसी को धोखा देते रहते हैं हमारे जीवन में कहीं न कहीं और लोग भी हमें धोखा दे रहे हैं दूसरों द्वारा धोखा देना तो समझ में आता है लेकिन हम खुद को वर्षों से धोखा दे रहे हैं हम खुद को ऐसी चीजों के बारे में समझाते हैं ताकि हमें सच्चाई का सामना न करना पड़े और हम अपने ही छोटी सी दुनिया में खोए रहे धोखा या विश्वास घाद दोधारी तलवार की तरह है हमें लगता है कि हम दूसरे व्यक्ति को धोखा देकर उसे बेवकूफ बना रहे हैं लेकिन यह धोखे बास तलवार सामने वाले की भी उतनी ही गरदन काटती है जितनी भविष्य में हमारी गर्दन काटती है दोस्तों, आज की इस बौधर कहानी के माध्यम से जानेंगे कि हम धोखे और विश्वास घात से खुद को कैसे बचाएं और वीडियो के अंत में हम दस ऐसे संकेतों के बारे में जानेंगे जो एक धोखे बाज और जूठे व्यक्ति में पाए जाते हैं एक युवक बहुत गुस्से में है पहाडी से कूद कर आत्म हत्या करने जा रहा था जैसे ही वह पहाडी की छोटी पर पहुँचा तो चिलाया कि यह दुनिया इतनी बुरी क्यों है यहां हर कोई इतना स्वार्थी क्यों है अब मेरे जीने का कोई मतलब नहीं है उसी पहाडी की छोटी पर एक बौध भिक्षू अपने ध्यान में लीन था उस युवक की तीवर क्रोध भरी आवाज सुनकर वह व्यायाम से उठा वह तुरंत समझ गया कि यह युवक की यहां आत्महत्या करने आया है वह आदमी पहाडी से कूदने ही वाला था कि बौध भिक्षू ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसे पीछे खीचते हुए कहा क्या हुआ? क्या आगे का रास्ता खत्म हो गया? युवक ने कहा कि कौन सा रास्ता? यहां कोई रास्ता नहीं है मैं यहां से कूद कर आत्महत्या करने जा रहा हूँ बौध भिक्षू ने कहा कि एक दिन सभी को मरना है लेकिन तुम इतनी जल्दी में क्यों हो? युवक ने कहा क्योंकि ये दुनिया रहने लायक नहीं है यहां हर कोई स्वार्थी और धोखेवाज है जिस पर मैंने भरोसा किया उसने मुझे धोखा दिया मेरे अपने भाई ने मुझे धोखा दिया मेरे दोस्तों ने मुझे धोखा दिया लेकिन आज तो हद हो गई मेरी पत्नी ने भी मुझे धोखा दिया वो एक अमीर बिजनसमेन के साथ भाग गई इतना धोखा खाने के बाद अब मेरा इस दुनिया में रहने का कोई मतलब नहीं है स्वार्थी दुनिया में किसी पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता इसलिए मैं आत्महत्या करने जा रहा हूँ बौध भिक्षू बोले क्या तुम स्वार्थी नहीं हो क्या आप पर भरोसा किया जा सकता है उस व्यक्ति ने कहा मैंने आज तक किसी को धोखा नहीं दिया किसी को धोखा नहीं दिया आप चाहे तो मेरे गाम जाकर पूछ सकते हैं लोग अकसर मेरा फायदा उठाते हैं लेकिन मैंने आज तक किसी का बुरा नहीं किया बौध भिक्षू ने कहा मैं तुम पर भरोसा नहीं कर सकता तुम्हें मुझे ये साबित करना होगा कि तुम स्वार्थी व्यक्ती नहीं हो व्यक्ती ने पूछा मुझे ये साबित करने के लिए क्या करना होगा तुम्हें साथ रहना होगा मैं अगले एज साल तक अपने आश्रम में रहूँगा तभी मुझे पता चलेगा कि आप एक इमानदार व्यक्ती है या आप भी दूसरों की तरह स्वार्थी और धोखेबाज है आदमी ने कहा ठीक है मैं एज साल तक आपके साथ आपके आश्रम में रहूँगा और खुद को साबित करूँगा बद्ध भिक्षू लाया वह युवक उसके साथ उसके आश्रम में गया और उसे अपना शिष्य बना लिया अगली सुभर बद्ध भिक्षू ने नए शिष्य को अपने पास बुलाया मुझे आप पर भरोसा नहीं है लेकिन आप फिर भी जाकर भिक्षा मांगते हैं तब तक मैं आपके अन्य गुरु भाईयों को शिक्षा देता हूँ वह युवा शिष्य गुरु को प्रणाम कर भिक्षा मांगने चला गया आज से पहले उसने कभी भी भीक नहीं मांगी थी इसलिए उसे भीक मांगने में बहुत परिशानी हो रही थी उसके मुह से भीक मांगने के लिए शब्द नहीं निकल रहे थे उसका अहंकार उसे रोक रहा था लेकिन उसके अंदर एक अहंकार जाग रहा था मालिक को गलत साबिद करने के लिए उसने भीक मांगी और वह भिक्षा लेकर स्वामी के पास लोट आया उसके हाथ में भिक्षा देखकर गुरु ने कहा कि तुम कुछ तो भरोसे मंद हो मैंने सोचा था कि तुम भीख नहीं मांग पाओगे लेकिन तुमने मुझे गलत साबित कर दिया मेरे साथ मेरी कुटिया में आओ मैं तुम्हें वहां कुछ दिखाना चाहता हूँ गुरु शिश्य को अपने साथ अपनी जोपडी में ले गए जोपडी के उपर एक बरतन लटका हुआ था गुरु ने जोपडी की ओर इशारा किया बरतन और कहा क्या तुम उस बरतन को देख रहे हो इसमें जहर होता है और जहर भी ऐसा होता है कि अगर किसी व्यक्ति को दे दिया जाए तो व्यक्ति बहुत आसानी से मर सकता है और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि उनकी मृत्यू कैसे हुई यूवा शिश्य ने कहा लेकिन गुरू आप मुझे यह सब क्यों बता रहे है साधू ने कहा मैं तुम्हें केवल चेतावनी दे रहा हूँ कि गलती से भी इसे मत खाना कुछ दिनों के बाद गुरू एक जंगल से गुजर रहे थे उनके शिश्य तभी कुछ जंगली लुटेरों ने अचानक उन पर हमला कर दिया सभी शिश्य अपनी जान बचाने के लिए इधर-उधर भागने लगे लेकिन वृद्धावस्था के कारण मास्टर दोडने में सक्षम नहीं थे यह उस यूवा शिश्य को अनुभव हुआ और उसने वीर्ता का परिचय देते हुए अपने गुरू को डाकू से बचाया और आश्रम ले आया आश्रम पहुँचकर गुरू ने सबके सामने शिश्य की बहुत प्रशंसा की और कहा कि मेरा नया शिश्य तुम सबसे बहतर है जिसने अपनी जान जोखिम में डाल कर मेरी जान बचाई और मुझे यहां सुरक्षित पहुँचाया आज तक मुझे उस पर विश्वास है उस दिन के बाद से हर सुबह जब भी गुरू उस शिश्य से मिलते हैं तो उनसे एक बात कहना कि मुझे तुम पर पूरा विश्वास है धीरे धीरे गुरू का उस पर विश्वास हो गया शिश्य बढ़ता गया और बात इतनी बढ़ गई कि गुरू ने एक दिन शिश्य को अपने पास बुलाया और कहा कि मेरा कोई बेटा नहीं है लेकिन तुम मेरे बेटे की तरह हो मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरी मृत्यू के बाद तुम इस आश्रम की बागडोर संभालो आपके हाथों में शिश्य ने कहा कि गुरू यदि आपकी यही इच्छा है तो आपकी खुशी की जिम्मेदारी मैं भी उठाऊंगा इतना कहकर शिश्य चला गया कुछ दिनों के बाद गुरू बीमार पड़ गए तो उन्होंने आश्रम के सभी शिश्यों को बुलाया और ये घोशना कर दी कि मेरे बाद यह युवा शिश्य इस आश्रम को चलाएगा धीरे धीरे दिन बीठते गए और उस युवा शिश्य के मन की बेचैनी बढ़ती गए आश्रम पर जल्द से जल्द कबजा करने की चाहत बढ़ने लगी वह हर सुब़ गुरू के पास दर्शन के लिए जाता था यदि उसके स्वास्थे पर कोई प्रभाव पढ़ता लेकिन मास्टर जी का स्वास्थे दिन बदिन बहतर होता जा रहा था अब उसके सब्र का बांध तूटने लगा उसकी रातों की नीद हराम हो गई वह हमेशा यही सोचता रहता था कि मालिक को रास्ते से कैसे हटाऊ और किसी को पता भी नहीं चलता कभी-कभी वह सोचता है कि मालिक को नदी में धक्का दे दूँ लेकिन अगले ही पल उसे एहसास होता है कि मालिक को रास्ते से कैसे हटाया जाए एक अच्छा तैराक वह तैर कर बाहर निकल आएगा कभी कभी वह सोचता है कि मैं टीचर का गला घोट कर मार डालूँगा सबको पता है कि मैं मास्टर का विश्वास पात्र हूँ इसलिए मुझ पर किसी को शक नहीं होता लेकिन फिर वह सोचता है कि अगर थोड़ी सी भी गलती हुई तो बात बिगड सकती है मुझे कोई ऐसा रास्ता खोजना होगा जिससे मालिक कि भी मृत्यू हो जाए और सभी को लगे कि यह स्वाभाविक मृत्यू है और भगवान को यही मनजूर था एक दिन वह युवा शिष्य गुरू के पास उनकी कुटिया में बैठा था तब ही उसकी नजर उपर लटके बरतन पर पड़ी उसे याद आया कि मालिक ने कहा था कि इसमें जहर है और जहर भी ऐसा कि किसी को पता नहीं चलता उसने सोचा यही सही रहेगा मैं यह जहर गुरू को दे दूँ और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि उनकी मौत कैसे हुई और फिर पूरे आश्रम पर मेरा कबजा हो जाएगा अगले दिन उसने चुपके से चोरी कर ली मालिक की जोपडी से निकला जहर और उसे गुरू के भोजन में मिला दिया गुरू ने रात्री का भोजन किया और सोने चले गए लेकिन जब सुबह हुई तो पूरा आश्रम जाग रहा था लेकिन गुरू नहीं उठे शिश्यों ने गुरू की कुटिया में जाकर देखा तो पता चला कि गुरू की मृत्ति हो गई है जब उस युवा शिश्य को इस बात का पता चला तो वह अंदर ही अंदर बहुत खुश हुआ और आश्रम पर कबजा करने का काम शुरू कर दिया उसी आश्रम में गुरू का एक पुराना शिश्य भी था वह पूरी घटना को चुप चाप देख रहा था वह अपनी कुटिया में गया वह वह वहां से एक दवा लाया और उस दवा को मास्टर को दिया थोड़ी ही देर में मास्टर की चेतना लोट आई और वह बिल्कुल ठीक होकर बैठ गया यह सब देखकर उस युवा शिश्य के पैरों तले जमीन खिसक गई वह बहुत घबरा गया गुरू ने बाकी शिश्यों को अपने अपने काम पर भीज दिया और युवा शिश्य को अपने पास बुला कर कहा कि क्या तुम अभी विश्वास करने के योग्य हो और कैसे मैंने आज तुम्हें धोखा दिया मालिक ने कहा कि तुम मुझे धोखा नहीं दे सकते क्योंकि मैंने कभी तुम पर भरोसा नहीं किया मैंने कभी किसी पर भरोसा नहीं किया मैं केवल अपनी आँखों से जो देखता हूं उस पर भरोसा करता हूं और मैं तुम्हारे अंदर लालच देख सकता हूँ और मैंने जानबूज कर तुम्हें यह लालच दिया था क्योंकि इनसान किसी को धोखा देने के सिर्फ तीन ही कारण होते हैं पहला स्वार्थ, दूसरा लालच और तीसरा इरश्या युवा भिक्षों ने गुरू से पूछा लेकिन गुरू मैं अपने आपको स्वार्थ, लालच और इरश्या से कैसे मुक्त रख सकता हूँ गुरू ने कहा खुद को पढ़ो, खुद को जानो, अपने अंदर उतरने की कोशिश करो इनसान में बहुत संभावनाएं हैं, वह कर सकता है अपने लिए कुछ भी बनाओ, वह कुछ भी हो सकता है और जब आप में बदलाव आए तो अपने अंदर जाकें और जानने की कोशिश करें कि आप क्यों बदल रहे हैं तुम्हें कौन बदल रहा है क्या ये बदलाव अच्छा है या बुरा आत्म निरीक्षन का प्रयास करें गुरू की ये बात सुनकर और शिश्य ने फिर से उनके पैर पकड़ लिये और बोला गुरु जी मैं आपका शिश्य बनना चाहता हूँ और जानना चाहता हूँ कि मैं कौन हूँ मैं कौन हूँ और मैं क्यों बदलू गुरु ने कहा कि हमारे आसपास ऐसे बहुत से लोग हैं और ऐसे बहुत से लोग हुए हैं जो इस बात का उदाहरण है कि उन्होंने कभी किसी को धोखा नहीं दिया उनका स्वार्त लालच और इर्शय कभी किसी को धोखा नहीं दिया व्यक्ति तभी धोखा देता है जब उसे लगता है कि वह जो कर रहा है उसे कोई रास्ता था, मेरे पास मजबूरी थी, लेकिन हर धोखे के पीछे का सच यहीं है, जो इंसान जानबूज कर अपने फायदे के लिए करता है। पान और दिमाग खुले रखें, लोगों पर भरोसा करें, लेकिन बहुत ज्यादा भरोसा ना करें, कि वे आपका फायदा उठाना शुरू कर दें। हमेशा अपने सबसे महत्व पूर्ण कारियों पर नियंतरन रखें, और अपने जीवन की बागडोर कभी भी दूसरों के हाथों में न सौपें। और समय समय पर खुद को जाचते रहें, जिस धोखें से आप बचना चाहते हैं, क्या आप भी वैसा ही धोखा किसी और के साथ कर रहे हैं। और अगर फिर भी कोई आपको धोखा देता है तो निराश न हो क्योंकि धोखा खाने के बाद हर धोखा इंसान को कुछ न कुछ सिखाता है व्यक्ति पहले से अधिक सतर्क और सावधान हो जाता है इसलिए केवल एक धोखे के कारण अपना जीवन बरबाद न करें और इसे ए एक सबक के रूप में लें और आगे बढ़ें मास्टर ने कहा ये एक धोखे बाज व्यक्ति के दस लक्षण है एक चालाक व्यक्ति के जो आपको धोखा दे सकते हैं और आपके मन की शांती छेन सकते हैं निराशा के गहरे सागर में डूब कर वहाँ आपकी जिंदगी खत् पहली निशानी जो व्यक्ति जूटा होगा धोखे बाज होगा वहाँ आपसे सब कुछ छिपाएगा आप उसके बारे में दूसरे लोगों से जान लेंगे और जब आप पूछेंगे तो वहाँ कहेगा जिसे वहाँ उनके साथ काफी समय बिताने के बाद भी बताना भूल आप उसके बारे में ज्यादा नहीं जानते होंगे कि वहाँ आपके बारे में क्या सुचता है उसकी जिंदगी में क्या चल रहा है आप इस बारे में हमेशा भ्रमित रहेंगे क्योंकि वहाँ आपसे सब कुछ छिपाएगा क्योंकि वह एक सच्चा आदमी नहीं है एक सच् व्यक्ति जिसके साथ हम रिष्टे में हैं, जिसे हम अपनी जिंदगी सौंपने जा रहे हैं, जिसके साथ हम प्यार और विश्वास का सौधा करने जा रहे हैं, क्या वह अपनी पूरी जिंदगी एक खुली किताब की तरह हमारे साथ साजा करता है या नहीं, या वह हमसे बात करता है चाहे हम उसकी कितनी भी परवाह कर लें उसके लिए कुछ भी कर लें लेकिन उसे रत्ती भर भी परवाह नहीं होगी और ये एक बार नहीं बार बार दिखेगा लेकिन हम इसे नजर अंदाज कर देते हैं ये हमारी गलती है हमारे जादू के कारण हम देख नहीं पाते सच्चाई हमारी आँखों के सामने भी है अगर हम थोड़ा और सचेत होकर देखने की कोशिश करें तो ये हमारी गलती है तब हमें पता चलेगा कि उसे हमारी कोई परवाह नहीं है तीसरा संकेत जो व्यक्ति धोखे बाज है वो बहुत बड़ा जूटा भी है उसके अपने शब्द खुद से मेल नहीं खाते उसकी जुबान बदलती रहती है वो अपनी बात नहीं रखता लेकिन हम उसके जूट में फंस जाते हैं इसलिए हम उसे नहीं पहचानते निशानी धोखे बाज व्यक्ति हमारे सामने तो हमारी चापलूसी करेगा और हमारी तारीफ करेगा लेकिन पीठ पीछे वो कभी हमारी तारीफ नहीं करेगा और हमारा सम्मान नहीं करेगा चाहे हम उसके लिए मर भी जाए लेकिन वह कभी हमारी तारीफ नहीं करेगा हम और कभी भी हमें उतना महत्व नहीं देंगे जितना हम अपने जीवन में देते हैं क्योंकि वह एक दिन हमें धोखा देगा इसलिए बेहतर होगा कि हम बहुत अधिक धोखा खाने से पहले सावधान हो जाएं पांचवा संकेत वे जो कहते हैं उस पर ध्यान न दें बलकि इस पर ध्यान दें कि वे आपके साथ क्या करते हैं बात करना बहुत आसान है लेकिन करना बहुत मुश्किल है और ज्यादतर लोग इनहीं बातों पर अटक जाते हैं इसलिए चाहे वह आपसे कितनी भी बात कर लें, उससे कई वादे किये जा सकते हैं, लेकिन जब तक वह पूरा करके न दिखा दे, छठे संकेत पर भरोसा न करें, प्रेम संबंधों में अक्सर यह देखने को मिलता है कि कैसे एक धोखे बाज व्यक्ति अपने प्यार करने वा कि भीक मांगी जाए तो अपमान ज्यादा करते हैं, अगर किसी रिष्टे में किसी से मिन्नत करनी पड़े, मुझे अपना समय देने के लिए मुझसे बात करो, तो इससे बुरा रिष्टा कोई नहीं हो सकता, जो आपसे सच्चा प्यार करेगा, वह खुद चाहेगा कि वह ज्यादा तर समय आपके साथ बिताए, जिससे आप समय की भीक मांगते हैं, समझ लें कि उसमें आपके लिए कोई प्यार नहीं है, सात्वी निशानी उसके पास हर चीज के लिए समय होगा, लेकिन आपके लिए उसके पास कभी समय नहीं होगा, वह अपने जीवन में आपक लिए कुछ भी नहीं छोड़ेगा लेकिन आपको कभी भी छोड़ेगा वह आपसे तभी बात करेगा जब वह चाहेगा तब नहीं जब आपको उनकी जरूरत हो वे आपकी जगह किसी और को ले सकते हैं लेकिन आपके लिए कुछ भी नहीं बदलेगा ना उनकी आदतें ना उ पर आपके साथ रहेंगे जब भी वे सहज होंगे और अच्छा महसूस करेंगे वे आपके साथ रहेंगे और अगर इससे उन्हें थोड़ा सा भी दुख होगा तो वे चले जाएंगे क्योंकि वे कभी भी अपनी शर्तों से बाहर नहीं आएंगे आपके लिए कुछ भी करने के लिए आरामदायक शेत्र नौवा संकेत वे आपको हमेशा चोट पहुँचाएंगे कभी कभी जान बूझ कर और कभी कभी उन्हें यह भी पता नहीं होता है कि वह आपको कितना चोट पहुँचा रहे हैं और आपका दिल दुखता रहेगा आप उस व्यक्ति के साथ खुश महसूस करेंगे जो आपसे सच्चा प्यार करता है उसके साथ रहने से आपको यह महसूस होगा जैसे आप हवा में हलके से उड़ रहे हैं और अगर आप किसी धोखे बाज और गलत व्यक्ति के साथ रिष्टे में हैं तो सब कुछ भारी और बोजिल लगेगा ऐसा लगेगा कि कुछ घड़ बढ़ है अंदर से आवाज आएगी कि यह रिष्टा आपके लिए सही नहीं है और अगर आप इसे सुनकर भी नजर अंदाज कर देते हैं तो यह आपकी गलती है दसवा संकेत आप उनकी जिन्दगी में कहीं नहीं है उनकी जिन्दगी में आ उनकी जिन्दगी से गायब हो जाएं वे जीत जाएंगे बुरा मत मानना इस से अच्छा है कि हमारी जिन्दगी से समस्या दूर हो गई है अब हम आजाद हैं और जो चाहें कर सकते हैं दोस्तों अगर आप भे रिलेशन्शिप में हैं ऐसे इंसान के साथ तो होश में आ जा जाएंगे तो आपके जीवन में दस अच्छे लोग आ जाएंगे जो आपको सम्मान और प्यार देंगे और जब तक आप इस तरह के जूटे व्यक्ति के साथ हैं तो आपको कोई अन्य अच्छाई दिखाई नहीं देगी लोग लेकिन जैसे ही आप ऐसे धोखे बाद इंसा वो प्यार का मतलब नहीं जानता लेकिन आज भी दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जो प्यार करना भी जानते हैं और निभाना भी जानते हैं जिन लोगों को धोखा मिला वो अपनी तरफ से सच्चा प्यार कर रहे थे प्यार इश्वर का दिया हुआ उपहार है और ये दुन प्रिटी डांसिंग की दुनिया उन्हीं की वजह से है जो प्यार करते हैं और अंत में एक और बात दोस्तों अगर आपको अपने परिवार के सदस्यों से धोखा मिलता है ये आपको गलत समझा जाता है तो एक दूसरे की बातों को समझने की कोशिश करें एक दूसरे को परिवार से थोड़ा बाहर हैं जैसे आपका दोस्त, दूर का रिष्टेदार या पडोसी लेकिन परिवार के सदस्यों को माफ कर देना ही समझदारी है उम्मीद है आपको इस कहानी से एक अच्छी सीख मिली होगी ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बता धन्यवाद